नमस्कार किसान साथियों, Realkisan चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सुखेंद्र सिंह। किसान साथियों, आज मैं बैंगन की बात करने जा रहा हूँ कि अभी जो पूरे उत्तर प्रदेश में आ, क्या लगभग ऑल इंडिया में जो अभी बीच में भयंकर बारिश हुई थी, तो उसके प्रकोप से क्या हुआ कि ज़मीन के अंदर जो है लिमिट से ज़्यादा नमी हो गई। अब नमी भी हो गई ज़मीन के अंदर, दूसरा सर्दी का प्रभाव बहुत ज़्यादा है। तो ज़्यादा सर्दी के प्रभाव से क्या होने लगता है कि ये जड़ में जड़ गलन लग जाता है, क्योंकि ये सर्दी ज़्यादा होने के कारण अब नीचे तो इसमें पानी भर गया था और नीचे पानी भरने के बाद फिर सर्दी भी ऊपर से पड़ रही है। आज तकरीबन एक हफ्ते बाद थोड़ी सी धूप निकली है, तो आज मैं इसी के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर ज़्यादा नमी हो जाए तो ज़्यादा नमी और फिर उसके बाद सूखना, तो ये फंगस के लक्षण बन जाते हैं। क्योंकि जब सर्द गर्म पौधे को लगेगा तो फंगस के लक्षण पैदा होते हैं। अब फंगस के लक्षण हो गए हैं तो इसको हम किस तरीके से ट्रीट करें। तो सबसे पहले तो आप ये देखो कि जिस तरीके से ये जो हमारे हाथ में एक ये देखो फल है बैंगन का, ये देखो फट रहा है, तो इसमें ये शो हो रहा है कि इसमें बोरोन की कमी है। अब बोरोन की कमी होती क्यों है? क्योंकि बोरोन आप अगर लगातार किसी भी एक खेत में सब्जी वर्गीय खेती लेते हो, जैसे मैंने इसमें पहले टमाटर ले लिया था इसी खेत में, अब मैंने इस खेत में बैंगन लगा दिया, तो इसलिए जो खेत के अंदर जो बोरोन की मात्रा थी वो टमाटर सारा ले गया। तो अब इसमें हमें बोरोन की मात्रा ज़्यादा देनी पड़ेगी। अगर ये हमारे खेत में पहली बार लगा होता तो ऑलरेडी ज़मीन के अंदर बोरोन मौजूद है और वो इसको मिल जाता, हमें थोड़ा बहुत देना पड़ता। तो ये जबकि मैंने दिया भी है थोड़ा, लेकिन फिर भी ये ज़्यादा बोरोन की कमी महसूस कर रहा है, जिसके कारण ये फट फल फट रहा है। तो अब मैं इसमें मैंने बोरोन डाला है। बोरोन डालने के बाद अब मैं जो बात कर रहा था कि फंगस से और जड़ गलन से कैसे बचा जाए, तो किसान साथियों इसका बहुत ही सरल उपाय है कि फंगस में आप क्या करते हो, दुकानदारों के पास जाके दुनिया भर की दवाई फंगस की वो दे देते हैं कि ये फंगीसाइड डाल दो, वो फंगीसाइड डाल दो, दुनिया भर के कोई सिस्टेमिक दे देगा, कोई कॉन्टैक्ट दे देगा, कोई कुछ और दे देगा, जबकि वो फंगीसाइड इतना अच्छा काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि सिचुएशन ज़्यादा बिगड़ जाती है, तो वो जड़ गलन इनको सबको नहीं रोक पाती और फंगस भी लग जाती है तो हमारी फसल बर्बाद हो जाती है। अब इसमें हमें करना क्या है, इसमें हमें बाज़ार से लाना है केवल सल्फ़र।
सल्फर 80 परसेंट का आता है बाज़ार में डब्ल्यू डी जी का। आप उसका स्प्रे और जड़ों में ड्रिंच आप दोनों कर दो, क्योंकि कोई भी फंगस है कभी भी सल्फर को नहीं खाती। और जब आपके पौधे में सल्फर की भरपूर मात्रा हो जाएगी तो कोई फंगस का अटैक ही नहीं होगा। इसी तरीके से ये जो कीट प्रबंधन है और है, तो मैं आपको सब ये धीरे धीरे सीरीज़ में जैविक तरीके से बता बना के भी बताऊंगा कि आप जो है सल्फर कैसे बनाते हैं, आयरन कैसे बनाते हैं। ये सब जैविक बन जाते हैं और बहुत ही पावरफुल होते हैं। तो इसमें आप जो है तत्कालीन सल्फर का स्प्रे और सल्फर की ड्रिंच इसमें आपको करनी है। अब इसमें जो मात्रा की बात आती है वो एरिया बाई एरिया आती है। मैं अगर आपसे कह दूं कि पाँच किलो की आप ड्रिंच कर दो, तो पता नहीं आपकी ज़मीन कैसी है, किस टाइप की ज़मीन है, जो सॉइल ट्रीटमेंट है वो किस हिसाब का है, तो वो आपको अपना दुकानदार के हिसाब से आप ले लेना, क्योंकि जो डोज है वो अलग अलग एरिया के हिसाब से अलग अलग मिट्टी की हो जाती है, तो वो आप अपने हिसाब से पता कर लेना। तो आपको इसमें सल्फर का जो है स्प्रे घोल दोनों देना है, तो आप इसमें जड़ गलन से और फंगस से पूरी तरीके से आप सुरक्षित हो जाएंगे। तो किसान साथियों, अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।